लेकिन भाषा की दृष्टि के बारे में राजीव लोचन शुक्ल जी जो कुछ भी कहा है, उसमें थोड़ा सा और कुछ जो मेरी शंकाएँ हैं उसको मैं जोड़ना चाहती हूँ। वो है उनकी भाषा की दुरूहता, लेकिन उस दुरूहता में जो सौंदर्य की चेतना है छिपी हुई है, उसके बारे में मैं कुछ कहना चाहती हूँ। शमशेर शमशेर एक साथ टूटी हुई बिखरी हुई के कवि भी है, एकता का स्वर के कवि है। शमशेर की कविता में दुरूहता है। एक मुद्दा और शमशेर जी की कविता में चित्रकला की बात है, और चित्रकला को समझे बिना या चित्रकला आ, मतलब समझे बिना शमशेर जी की कविता को पूरी तरह से समझ पाना बड़ा मुश्किल है। आदि आदि बातों को मैं इस सभा के सम्मुख अति विनम्रतापूर्वक मेरी अनभिज्ञता ही समझ लीजिए कि इसको मैं नकारने की इजाज़त चाहती हूँ, क्योंकि कवि की सर्जनात्मकता या रचना के संदर्भ में कोई हस्तक्षेप करना कवि के काव्य प्रतिभा के विरुद्ध होता है। यदि कोई कवि अपने मौलिक ढंग से कुछ कहने की कोशिश करे तो सबसे पहले उसके अर्थ के तह तक जाने की कोशिश करनी चाहिए। इस संदर्भ में मैं क्रोचे को याद करना चाहूँगी, जिन्होंने शैली के संदर्भ में कहा था कि शैली क्या है, what is style? Style is man. अर्थात हर व्यक्ति का एक प्रेजेंटेशन होता है, उसमें उसकी मौलिक विशेषता होती है। अभिव्यक्ति के संदर्भ में उन्होंने यह भी कहा है कि every man is a poet but half poet. सभी के पास कल्पना शक्ति तो होता है, पर वर्णन करने के लिए शब्द केवल कवि के पास ही होते हैं। चाहे कालिदास हो या शेक्सपियर, रविंद्रनाथ टैगोर हो या मिल्टन, यदि हम ऐसे महान कवियों के काव्य में निहित अर्थ से अनभिज्ञ होते तो वे भी आज हमारे लिए दुरूह कवि की कोटि में ही आते थे। अगर कोई कवि दुरूह है तो इस चुनौती को बड़ी संजीदगी से स्वीकारते हुए कवि की उस चेतना को पकड़ने की कोशिश करनी चाहिए जो हो सकता है कि उसमें बहुत ही महत्वपूर्ण बात कही गई हो। मैं तो समझती हूँ और बहुत अन्य दूसरे कवियों ने भी, श्रेष्ठ कवियों ने भी, रचनाकारों ने और आलोचना आलोचक ने भी ये समझा है कि शमशेर सौंदर्य के भी बहुत बड़े कवि हैं। शमशेर ने वसंत पर बार बार कविताएँ लिखी है और वसंत के साथ श्रृंगार का बड़ा अटूट संबंध है। पर शमशेर वसंत के बाहरी चित्रण को छोड़कर मन के उस अतृप्त अभाव दंश को चित्रित करने लगते हैं। कारण उनके व्यक्तिगत जीवन में पत्नी से बेपनाह प्यार एवं पत्नी के मृत्यु के कारण वियोग की स्थिति को वे इस ढंग से अभिव्यक्त करते हैं।
यकीन मानिए, कभी-कभी मेरा मन करता है कि इन्हें हम जॉन कीट्स के साथ क्यों ना तुलना करें। सौंदर्य के संदर्भ में, प्रकृति वर्णन के संदर्भ में ये कहने का साहस मैं तब जुटा पाई जब ये कहने के लिए मेरे पास ढेर ढेरों उदाहरण मिले। मैं अपनी बात को यहाँ अधूरा ही छोड़ती हूँ। पहले कुछ एक उदाहरण आपके सामने प्रस्तुत करूँगी, बहुत कम उदाहरण, पर मैं ये स्थापित करने की कोशिश नहीं कर रही हूँ कि वे जॉन कीट्स किस स्तर के कवि है। पहला उदाहरण, चांदनी में लौटती लहरें, बिजलियों से कौंधती लहरें, मछलियों से बिछल पड़ती तड़पती लहरें। बार बार यहाँ सक्रिय क्रियाओं का चुनाव, लौटती लौटती, कौंधती, बिछलती, तड़पती लहरों का दृश्य आंखों के सामने सजीव हो उठता है। एक अन्य उदाहरण है, चेहरे की शामों में होठों की किश्तियाँ हौले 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 हिलती मौन मधुर, इनमें ही भरी हुई रहती है चुंबन की मिष्टियाँ। होठों की किश्तियाँ अनुपम कल्पना है। मुस्कुराने की प्रक्रिया हौले हौले माइंड ब्लोइंग, चुंबन की मिष्टियाँ भरी हुई रहती है। क्या यहाँ से शब्दों का चयन, बिंबों के प्रयोग में मौलिकता एक रोमांटिक कवि का क्या एहसास नहीं दिलाती है? प्रकृति के मानवीकरण के तो असंख्य उदाहरण मिल सकते हैं, पर प्रकृति के उदाहरण नारी के मांसल सौंदर्य का वर्णन ये सब होते हुए जब हम और भी देखते हैं तो सौंदर्य का विराट रूप भी नजर आता है। एक कमल सहस्त्र दल होठों से दिशाओं करते हैं, इसीलिए उनकी कविता जो है वो हिंदी साहित्य के लिए सर्वकालिक हो।